अ, अच्छा जी जी स्टूडेंट्स कंफर्म करें ये स्क्रीन शेयर है आपसे?
Yes ma'am.
अच्छा ये कीवर्ड रिसर्च की
जी मैम।
जी मैम।
फाइल है ना सबसे पहले, ठीक हो गया। अच्छा कीवर्ड रिसर्च की सबसे पहले हमने फाइल तैयार करनी होती है और इस तरह से, ठीक है। Let's suppose के हीलियम टेन का, अब ये हीलियम टेन का सिर्फ मैंने एक कॉलम ऐड किया हुआ है, आपने दो कॉलम ऐड करने हैं। हीलियम टेन के सेरिब्रो से जो हमने कीवर्ड की फ़ाइल एक्सट्रैक्ट करनी है एंड कीवर्ड की फ़ाइल एक हमने मैग्नेट के थ्रू जो है ना वो उसको एक्सट्रैक्ट करना है, फ़ाइल प्रिपेयर करनी है। तो इन तमाम जो तीन से चार फाइल्स हमने प्रिपेयर करनी है ना उनको एक ही फाइल में फिर मर्ज करना होता है। ये हमने वो कीवर्ड्स ऐड करने हैं जिन पे तमाम कंपेटिटर अच्छे तरीके से सेल लेके जा रहे हैं, अच्छे तरीके से रैंक किए हुए हैं, ठीक है। अब इनको एक्सट्रैक्ट कैसे करना है, स्टार्ट करते हैं। इसको मैंने इसीलिए नए जो है ना रिकॉर्डिंग में इसको किया कि हम जो है ना तकरीबन थोड़ा लंबा प्रोसेस हो जाता है, तो इसलिए। अच्छा इसको हम रॉन्ग वे से चल रहे थे। Let's suppose कि हम सबसे पहले जो है ना हम चलते हैं इधर मैग्नेट में, ठीक है। मैग्नेट में हमने करना क्या है, हमारा जो कीवर्ड होगा ना, let's suppose सबसे पहले आपने मार्केट प्लेस चूज़ करनी है, ठीक है। उसके बाद आपने अपना कीवर्ड जो है ना, की होल्डर, let's suppose हमारा कीवर्ड था, इसको हमने पेस्ट कर दिया। अब पेस्ट करने के बाद हमने ना एक फ़िल्टर लगाना है इस पर। Let's suppose कि जितने भी हमारे पास ये आ रहे होंगे ना, आ, ये कीवर्ड्स आ रहे होंगे, अपने मेन कीवर्ड से रेलिवेंट कीवर्ड आ रहे होंगे, ठीक है। अब उन पे हमने एक फ़िल्टर इंसर्ट करना है। अच्छा जी, अब यहाँ पे हमने करना क्या है कि मिनिमम सेवन हंड्रेड हम एंटर करेंगे, ठीक है, सर्च वॉल्यूम। एंड ये देखिए हमें कितने शो हो रहे हैं, seventy seven thousand seven hundred something, ठीक है। अब हमने यहाँ पे क्या करना है कि सर्च वॉल्यूम हमने एंटर करना है इतना, और हम यहाँ पे मैच टाइप जो है ना वो ऑर्गेनिक सेलेक्ट कर लेंगे कि हमें जस्ट जो है ना वो ऑर्गेनिक वे से जो रैंक किए हैं हमारे कीवर्ड्स वो चाहिए कंपेटिटर के। ये तो
मैम सेवन हंड्रेड क्यों search volume?
Minimum minimum Seven hundred होना चाहिए।
seven.
आ, वो सर्च वॉल्यूम वाले कीवर्ड्स हमें चाहिए जिनका मिनिमम सेवन हंड्रेड हो, इससे कम ना हो।
जी लिस्टिंग लिस्टिंग का मिनिमम
लेकिन ये तो हमें हमने किया ना अमेज़न डॉट कॉम के लिए, Amazon dot co dot U K के लिए आपने फाइव हंड्रेड करना मिनिमम, ठीक है। अच्छा आपने करना
इस थाउजेंड है ना?
थाउजेंड ना।
Seven thousand.
Thousand.
नहीं नहीं, सेवन थाउजेंड वो हमारा कीवर्ड्स होता है, लेकिन ये जो हमने Content Writing के लिए क्रिएट करने के लिए ये निकालने हैं ना कीवर्ड्स, उनका वो कीवर्ड्स भी हम ले लेंगे जिनके सर्च वॉल्यूम मिनिमम सेवन हंड्रेड है, ठीक है।
Content में मिनिमम सेवन हंड्रेड।
ये हम Content Writing क्रिएट कर रहे हैं, इसमें हमें कीवर्ड ज़्यादा चाहिए होते हैं। अभी उन्होंने बता दिए हैं कि ये तमाम कीवर्ड्स 153 कीवर्ड्स हमें एक्सट्रैक्ट करके बता दिए हैं। इनमें से भी आपने करना क्या है कि आपने वो कीवर्ड्स लेने हैं। पहले तो हमने इसको search top high to low search volume किया यहाँ से वन क्लिक से, ठीक है। अब आपने वो कीवर्ड्स लेने हैं जो आपके कीवर्ड से रेलिवेंट कीवर्ड होंगे। लेट्स सपोज कि आपका वॉल ऑर्गेनाइजर, आपको आइडिया नहीं हो रहा कि मे बी ये हमारा मेन कीवर्ड, ये कीवर्ड से रेलिवेंट प्रोडक्ट है कि नहीं, आपने राइट साइड पे इसको ओपन करके देख लेना कि ये आपका कीवर्ड है कि नहीं, रेलिवेंट कीवर्ड। वॉल ऑर्गेनाइजर देख लेते हैं, अ, ये हमारा कीवर्ड से रेलिवेंट कीवर्ड नहीं है बिल्कुल भी, इसको हम जो है ना यहाँ से डिलीट कर देंगे। बताने का मकसद ये है कि वो सिर्फ वो कीवर्ड्स आपने एक्सट्रैक्ट करने हैं जो आपके रेलिवेंट कीवर्ड से मैच कर रहे होंगे, ठीक है। वॉल ऑर्गेनाइजर हमारा कीवर्ड नहीं है, इसको रिमूव कर दिया। इसी तरह आपने मेल होल्डर, इसको भी आप देख लीजिएगा वन बाय वन जो है ना यहाँ से हमें टाइम टेकिंग प्रोसेस होता है, लेकिन ये है कि डेफिनेटली ये अच्छे तरीके से हमने कीवर्ड्स को एक्सट्रैक्ट करना होता है। यही कीवर्ड्स हमने अपने Content Writing में ऐड करने होते हैं। सो दैट्स वाई हमने इसको बहुत बहुत ज़्यादा जो है ना time, no doubt time taking है, इसको प्रॉपर वे से हमने करना होता है। स्मार्ट की, लेट्स सपोज कि स्मार्ट की को हम देख लेते हैं, ये हमारा कीवर्ड रेलिवेंट कीवर्ड से है कि मैच कर रहा है कि नहीं, तो बिल्कुल भी नहीं कर रहा, इसको भी हम यहाँ से निगलेक्ट कर देंगे।
मिस कितने कीवर्ड्स होने चाहिए मिनिमम या मैक्सिमम कितने होने चाहिए?
इसी वो डिपेंड करता है हर एक कीवर्ड पे कि मेन कीवर्ड से रेलिवेंट कीवर्ड हमें कितने मिल जाते हैं, ठीक है। तो अ, अगर अ, वैसे तो हमने कीवर्ड यहाँ से सेरिब्रो के थ्रू, मैग्नेट के थ्रू भी लेने होते हैं, सेरिब्रो के थ्रू भी लेने होते हैं। इसके अलावा हमने अ, जो है वो अ, जंगल स्काउट से भी लेने होते हैं। इसके अलावा हमने A M Z suggestion expander से भी लेने होते हैं। तो इस तरह हमारे काफ़ी कीवर्ड्स बन जाते हैं। लेट्स सपोज कि आप एवरेज के हिसाब, हिसाब से लगा लें 120 तक कीवर्ड्स हमारे यूनिक कीवर्ड, मैं वर्ड यूज़ कर रही हूँ यूनिक, इट्स मीन के मोस्ट रेलिवेंट कीवर्ड हमने एक्सट्रैक्ट करने हैं इन तमाम प्रोसेस से, ठीक है। अब हमने लेट्स सपोज कि इसको एनालाइज कर लिया, जो कीवर्ड हमारा मेन कीवर्ड से रेलिवेंट, आपने अ, जो है ना वो माइक म्यूट कर लें, ये तमाम स्टूडेंट्स, माइक किसी का ऑन है, माइक म्यूट करें। अच्छा, हमने करना क्या है कि यहाँ से हमने ये माइक किसका ऑन है, इकरा, इकरा आप माइक म्यूट करें।
<clears throat> अच्छा, हमने करना क्या है कि लेट्स सपोज इसमें जो इररेलेवेंट कीवर्ड्स होंगे उनको यहाँ से डिलीट कर देना, बाकी तमाम को यूनिक को ऐड करते हुए मे बी 153 है, मुझे सिर्फ यूनिकनेस वाले कीवर्ड्स 53 मिले, ठीक है। अब मैं इनको कर तो नहीं रही क्योंकि टाइम हमारा वेस्ट होगा, मैंने बता दिया आपको इस तरह से हमने करना है। एक्सपोर्ट डाटा पे क्लिक करना है और download as C V S, C V S पे क्लिक करेंगे तो ये आपकी फ़ाइल जो है यहाँ पे डाउनलोड होकर होके आ जाएगी, ठीक है। इसको आपने ओपन कर लेना है। अब आपने करना क्या है कि एक फ़ाइल हमारी ये हो गई, अब सेकंड फाइल आपने ये मैग्नेटिक मैग्नेट के थ्रू हमने कर लिया, सेरिब्रो के थ्रू देख लेते हैं। सेम प्रोसेस इंप्लीमेंट करना है सेरिब्रो के लिए। लेट्स सपोज कि ये आपका आ, ये आपका कंपेटिटर है, आपने अपने तीन से चार कंपेटिटर के एसन्स को कॉपी करना है, सेरिब्रो में आके पेस्ट करना है और उनके अकॉर्डिंग जो है ना वो आपने यहाँ पे आप अपने अपने कंपेटिटर के एसन्स को पेस्ट करना है, ठीक है। मैं यहीं से वैसे कॉपी कर लेती हूँ, आपने अगर एसन्स को कॉपी करना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन में, ठीक है, यहाँ से तो प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन में इसको कॉपी किया और यहाँ पे आके तो सेरिब्रो में आके पेस्ट कर दिया, ठीक है। इसी तरह आपने अपने तीन से चार कंपेटिटर को एक ही टाइम पे, एक ही टाइम पे, ठीक है, पेस्ट कर देना है। गेट कीवर्ड पे क्लिक किया, मार्केट पे मार्केट प्लेस देख लीजिएगा कौन सी है, उसके अकॉर्डिंग आपने डाटा को फैच करना है। अब जो कीवर्ड्स आएंगे उनमें भी आपने सेम प्रोसेस इंप्लीमेंट करना करना है जो मैंने प्रीवियस आपको गाइड किया है कि आपने देखना है कि जो इरेलीवेंट कीवर्ड होंगे उनको रिमूव कर देना है, पहले फिल्टर लगा लेना है, फिर इरेलीवेंट कीवर्ड को रिमूव करके सेम आपने इस फाइल को भी डाउनलोड कर लेना है। ये आपके पास दो फाइल फाइल्स जो हैं वो आ जाएंगी, ठीक है। अब लेट्स सपोज इसको देख लेते हैं ये कितने कीवर्ड्स हमें रेलिवेंट देता है। अभी अगर मैं रेलिवेंट कीवर्ड निकालने लगूँ,
मैम जो एक्सरे रन एक्सरे रन करते हैं उसमें से दस का हम लेके ऐसे और ऊपर से ही वो कॉपी कर सकते हैं।
उधर से भी आप कॉपी कर सकते हैं एसन, लेकिन ये है कि जंगल स्काउट या हीलियम टेन दोनों में से देख लीजिएगा जहाँ से भी आपने लेने हैं। अच्छा, दस के एसन नहीं आपने एंटर करने, मैं तीन के कह रही हूँ। ये जो भी क्वेरीज है ये लास्ट पे कीजिएगा, ठीक है, राइट करके रख ली।
मैम ये ये मैं
जी जी आप कर लें। शौकत अमीर हमजा आई थिंक सो आप कह रहे थे, क्या कह रहे थे?
जी मैम अगर हमने मेन कीवर्ड टाइप किया है तो वहाँ पे हमने एक्सरे रन किया है हीलियम टेन का तो सॉर्ट बाय रेवेन्यू जो अच्छा खासा रेवेन्यू लेके जा रहे हैं करके वहाँ से तीन कंपेटिटर उठा के रन कीवर्ड रिसर्च वहीं पे अगर कर दें तो एक ही फाइल में तीनों के कीवर्ड्स हमें मिल जाएंगे।
आप उस तरह भी कर सकते हैं, लेकिन रिकमेंडेड वैसे ये है कि आप इस तरह प्रॉपर वे से एक चले तो उस तरह भी कर सकते हैं, नो वरी, मतलब आप कर सकते हैं उस तरह। हमें जस्ट वो कीवर्ड चाहिए जो जिन पे हमारे कंपेटिटर रैंक किए हुए हैं, क्योंकि हमने उन कीवर्ड्स को उठा के अपनी लिस्टिंग में ऐड करना है, तो वो आप उस तरह भी कर सकते हैं, नो इशू। अच्छा, ये जितनी भी क्वेरीज हैं ना, ये लास्ट पे कीजिएगा, हमारा ये लेक्चर जो है ना स्मूथली चलने दें, प्रैक्टिकल क्लास में इसको ब्रीफली डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। अभी हमने लेट्स सपोज कि ये हम, हमारे कीवर्ड्स हैं, अब हमने यहाँ से भी सेम प्रोसेस इंप्लीमेंट करना है जो मैंने आपको बताया था, लेकिन ये I think so five thousand something है। आपने सर्च वॉल्यूम पे वही फिल्टर लगाना है, मिनिमम सेवन हंड्रेड कर लें, एंड यूके के लिए आप फाइव हंड्रेड कर लीजिएगा। ऑर्गेनिक रैंक आपने आ, जो है वो मैच टाइप ऑर्गेनिक कर लें, ठीक है। ऑर्गेनिक करने के बाद अप्लाई फिल्टर पे क्लिक करने के बाद आपके पास यूनिक से कीवर्ड्स आएंगे, उनमें से भी फिर आपने फर्दर जो है ना इस पर एनालिसिस करनी है। थ्री इलेवन थ्री डबल इलेवन है, इलेवन है, तो आपने करना क्या है कि यहाँ से रिमूव कर दे कर देने हैं जो इररेलेवेंट होंगे, ठीक है। लेट्स सपोज कि आपने किसी कीवर्ड को देखना है तो उसको फिर आपने नेक्स्ट टैब पे यहाँ पे ओपन करके नेक्स्ट टैब में देख लेना है कि ये आपका कीवर्ड मैच कर रहा है आपके प्रोडक्ट से कि नहीं, ठीक है, उसको ऐड करना है। लेट्स सपोज कि आपने इसको भी जो है ना वो क्रिएट करते हुए आपने इस फाइल को भी डाउनलोड कर लेना है एक्सपोर्ट पे जाके, एक्सपोर्ट सी वी एस फाइल पे, ठीक है। अब ये आपके पास दो फाइल्स आ जाएंगी। एक आपने करना क्या है कि A M Z suggestion expander से आपने इन तमाम कीवर्ड्स को डाउनलोड करना है। लेट्स सपोज कि ये A M Z suggestion expander मैंने आपको आ, ये, ये है A M Z suggestion expander, आपने इसको जो है वो डाउनलोड कर लेना है। और लेट्स सपोज कि यहाँ पे अगर मैं की होल्डर राइट करती हूँ ना, तो या फिर अच्छा इसका ये होता है कि लेट्स सपोज हमने यहाँ पे कोई कीवर्ड एंटर करते हैं ना, तो नीचे हमें सुजेस्टेड कीवर्ड्स बहुत ज़्यादा दिखा देता है। अभी मे बी नेट स्लो है या क्या रीज़न है कि ये हमें नहीं दिखा रहा, तो ये हमारा जब A M Z suggestion expander हम इसको डाउनलोड करते हैं ना, तो हमें ये सुजेस्ट कर रहा होता है कि की होल्डर से रिगार्डिंग जितने भी कीवर्ड्स होंगे, ठीक है, वो हमें दिखा रहा होगा। अभी तो ये तो, बहुत थोड़े कीवर्ड्स दिखा रहा है, लेकिन इसमें यह है कि हमें बहुत ज़्यादा ये कीवर्ड्स ये देखें इस तरह से हमें की, और ये जस्ट मैंने की राइट किया, आप की होल्डर अपना मेन कीवर्ड राइट करेंगे, ठीक है, उसके रिगार्डिंग आपको ये की कीवर्ड्स दिखा देगा, ठीक है। अब आपने इनमें से जो मोस्ट रेलिवेंट कीवर्ड्स हैं उनको आपने उठा के उनके भी एक एक्सेल की फ़ाइल में ऐड कर देना है और उनको ऐड करके एक अलहदा से कॉलम उसका क्रिएट कर लेना है, A M C suggestion expander जो कीवर्ड बता रहा है उनके, ठीक है। अब हमने एक और जो है वो हमने आ, देखना है जंगल स्काउट जो है ना, जंगल स्काउट की वेब के थ्रू, ठीक है, हम जंगल स्काउट में आएंगे। ये बेशक आप ना ऐड करें जिसमें आपको बता बता रही हूँ, अगर आप उनके थ्रू भी देख लेते हैं ना, जो मैंने आपको बताया है सेरिब्रो और मैग्नेट के थ्रू, तो वो भी इनफ है। अच्छा, यहाँ पे आपने आना है कीवर्ड्स पे। कीवर्ड्स पे आने के बाद कीवर्ड स्काउट पे आना है। कीवर्ड स्काउट पे आने के बाद आपने अपना जो मेन कीवर्ड है ना, मार्केट प्लेस चूज़ करते हुए अपना मेन कीवर्ड को पेस्ट कर देना, ठीक है। आ, यहाँ पे तो एसन पेस्ट होगा ऑलरेडी जो मैंने किया था। हम कीवर्ड जो है ना, की होल्डर, इसको पेस्ट कर लेंगे। अपना मेन कीवर्ड जो होना है उसको आपने यहाँ यहाँ पे आके पेस्ट कर लेना है और उसके रिगार्डिंग आपको तमाम कीवर्ड्स दिखा देगा। Let's suppose कि ये आपको कीवर्ड्स जो दिखाएगा ना, अब यहाँ से आपने इररेलेवेंट कीवर्ड को रिमूव तो करना है, लेकिन जो कीवर्ड्स होंगे ना उनकी फ़ाइल को डाउनलोड करने का ऑप्शन नहीं आएगा, क्योंकि ये इस तरह का सिस्टम होता है कि let's suppose इसको आप डाउनलोड करेंगे ना तो ये फ़ाइल उनके पास चली जाएगी जिन जिनसे आपने टूल लिए हुए हैं, ठीक है, जिनके पास मेन एसेस है। हमने तो शेयर्ड बेस पे किए होते हैं, सो that's why यहाँ से आपको कॉपी करने पड़ेंगे एक एक कीवर्ड, ठीक है। आपने उन कीवर्ड्स को कॉपी करके सेम लाइक that जिस तरह A M G suggestion expander के कीवर्ड्स को आपने कॉपी करना है ना और एक एक फ़ाइल में ऑर्गेनाइज करना है, सेम इसी तरह आपको इसके लिए भी एफर्ट करनी पड़ेगी। लेकिन आप अगर प्रैक्टिस के लिए कर रहे हैं तो फिर इसको रहने दीजिएगा, आप सिर्फ जंगल स्काउट, हीलियम टेन की मैग्नेट और सेरिब्रो और M A M G suggestion expander, इनके थ्रू आप फाइल तैयार कर लीजिएगा। अगर आपने एक नया प्रोजेक्ट करना है तो फिर तो मैं रिकमेंड करूँगी कि आप इसको भी ज़रूर लें, ठीक है। वो फिर आपने पेड वन प्रोजेक्ट करना है तो उसके लिए फिर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है। Let's suppose कि आपको लग रहा है जी ये कीवर्ड्स जो है पता नहीं अब मेरे कीवर्ड से मेरी प्रोडक्ट से रेलिवेंट है कि नहीं, आपने इसको नए टैब में ओपन करके देख लेना है और उससे आपको आइडिया हो जाएगा कि ये आपका कीवर्ड मैच कर रहा है आपसे आपके प्रोडक्ट से कि नहीं, ठीक है। Let's suppose कि इस तरह से आपने जो है ना वो इनको देख के एक एक एनालिसिस करते टाइम तो लगता है। अब आपने जब एक फ़ाइल तैयार कर लेनी है उसको किस तरह से ऑर्गेनाइज करना है वो मैं अब आपको बताऊंगी कि let's suppose कि हमने एक फ़ाइल जो है वो ओपन कर ली।
बस इसके जो इसके जो कीवर्ड हैं वो हम एक फिर कॉपी पे मतलब लिखते जाएं और फिर उसके बाद इस फाइल में आके खुद से टाइप करके लिखें।
क्या आप रिपीट कीजिएगा?
इसमें कह रही हूँ जैसे ना ये जो आपने कीवर्ड एक्सपेंडर और इसका जो जंगल स्काउट का बताया है, तो इसमें जो हमारे कीवर्ड्स हैं इसको हम अलग से कॉपी पे खुद से राइट करें और फिर इधर आके खुद से टाइप करके लिखेंगे, क्योंकि ये तो फाइल इधर आनी आएगी नहीं ना, आप बता रही हैं।
नहीं, इसमें मैं बता देती हूँ आपको, इस तरह से है कि लेट्स सपोज आप फाइल जो है ना ओपन कर रही हैं, फाइल को आपने कॉपी पे नहीं करना, आप इसको फाइल में ही जाके करेंगे। वहाँ से आप एक एक देखते जाएं और एक्सेल की फ़ाइल में आके आप इसको पेस्ट करते जाएं या राइट करते जाएं साथ साथ। ज़रूरी आप कॉपी पे राइट करेंगे फिर आप एक्सेल की फ़ाइल में जाके करेंगे, वो आपके लिए प्रॉब्लम हो जाएगा, टाइम टेकिंग होगा। तो मैं तो यही रिकमेंड करूँगी साथ साथ जो काम होता जाए उसको आपने कर, करते जाना है। अच्छा, ये आप आपसे एक्सेल की फ़ाइल जो है वो शेयर हो रही है ना?
Yes ma'am.
जी मैम शेयर।
अच्छा, लेट्स सपोज कि जी मैंने ये हीलियम टेन जो है ना, अ, ये जो फाइल मैंने डाउनलोड की है मैग्नेट के थ्रू लगा लें। लेट्स सपोज के मैग्नेट के थ्रू मैंने फ़ाइल डाउनलोड की, उसमें वो कीवर्ड्स भी बता रहे होंगे, सर्च वॉल्यूम भी बता रहे होंगे, आई की आई क्यू नंबर भी बता रहे होंगे, और भी बहुत ज़्यादा वो कंपीटिंग प्रोडक्ट्स भी बता रहे होते हैं। इसके अलावा वो अ, बहुत ज़्यादा और भी चीज़ें बता रहे होते हैं। लेट्स सपोज आपने जो भी कॉलम को अ, देखना है कि हमने अ, जो कॉलम रिक्वायर होंगे सिर्फ वो हमें कीवर्ड्स वाला और सर्च वॉल्यूम वाला कॉलम चाहिए। अदर देन डैट जो भी कॉलम आपको अननेसेसरी आएंगे आपने उनको जहाँ तक कॉलम जो आपको नहीं चाहिए उनको कंट्रोल माइनस आपने करना है और उनको ऑप्शन आ जाएगा कि एंटर रो आपने डिलीट करनी है या फिर एंटर कॉलम। एंटर कॉलम हमें नहीं चाहिए तो आपने एंटर कॉलम पे क्लिक करके उनको ओके कर देना, तो वो जितने भी कॉलम होंगे ना वो आपके रिमूव हो जाएंगे। ठीक है, अब आपको सिर्फ चाहिए तो कीवर्ड्स और सर्च वॉल्यूम चाहिए। लेट्स सपोज कीवर्ड्स और सर्च वॉल्यूम में भी आपने क्या करना है कि अब आपने तीन किस्म की फाइल्स को ऑर्गेनाइज किए होना है। आपने क्या करना है कि उन तमाम कीवर्ड्स को आपने एक ही फाइल में मर्ज करना है। लेट्स सपोज ऊपर आप हेडिंग दे दें ये कीवर्ड्स हैं मैग्नेट के, ठीक है, और उसके सर्च वॉल्यूम, देन आप नेक्स्ट कॉलम में राइट कर लें जी कीवर्ड्स हैं सेरिब्रो के, नेक्स्ट आप उसके सर्च वॉल्यूम, नेक्स्ट आप जंगल स्काउट के कीवर्ड्स और A M G suggestion expander के कीवर्ड्स। अब इसको भी आपने देखना है कि क्या कोई लेट्स सपोज कि आपने इस कॉपी से इस फाइल से कॉपी किया, ये मैग्नेट की फाइल थी, इसको कॉपी किया आपने, नेक्स्ट जो नई फाइल होनी है सेरिब्रो वाली उसमें आपने आके तो यहाँ पे पेस्ट कर देना, वो आपकी कीवर्ड्स पेस्ट हो जाएंगी। ठीक है, आपने यानी कि तमाम फाइल्स के कीवर्ड्स को एक ही फाइल में मर्ज करना है और ऊपर हेडिंग दे देनी है कि कौन से कीवर्ड्स हैं, ये मैग्नेट के हैं, सेरिब्रो के हैं, A M G suggestion expander के हैं, किसके हैं। ठीक है, अब लेट्स सपोज कि यहाँ पे हमने करना क्या है कि आपने जो कीवर्ड्स रिपीट हो रहे हैं, लेट्स सपोज कोई कीवर्ड रिपीट तो नहीं हो रहा, हमने क्या करना है कि डाटा में आना है, डाटा में आने के बाद ये रिमूव डुप्लीकेट पे क्लिक करना है और रिमूव डुप्लीकेट कर देना और ओके किया। उन्होंने कहा कि कोई भी रेपिटेशन वाला यहाँ पे नहीं मौजूद, अगर होगा रिपीट रेपिटेशन वाला तो उन्होंने रिमूव कर दिया।
मिस आवाज़ नहीं आ रही है और वीडियो भी स्टक हो रही है।
सभी को सभी को ये प्रॉब्लम है।
मिस वीडियो वीडियो स्टक हो गई।
नो।
No ma'am.
नो मैम क्लियर है स्क्रीन भी वॉइस भी क्लियर है।
ठीक है, ये जो भी कह रही थी ना, ये अपने बैकएंड से चेक करें, उनकी तरफ फिर मसला है। नेक्स्ट ये देखें जी, हमने क्या करना है।
नहीं मैम, इसकी आपकी आवाज़ नहीं आई थी और स्क्रीन भी स्टक हो गई थी।
तो बाकी आशा, बाकी सभी को आ, सभी को आवाज़ भी आ रही है, स्क्रीन भी शेयर हो रही है, तो फिर आपके बैकएंड से इशू है ना, आप चेक करें। अच्छा, उसमें हमने करना क्या है कि let's suppose इस तरह से हमने एक फ़ाइल ऑर्गेनाइज करके अपने पास रख लेनी है, ठीक है। और इसको अब मैं मज़ीद समराइज़ करूँगी कि इसको आपने वेल जो प्रॉपर वे से जो फाइल को किस तरह, ये सैंपल मैं आपको बता देती हूँ कि आपने इस तरह से कीवर्ड रिसर्च की फ़ाइल जो है ना वो क्रिएट करके अपने पास रख लेनी है, ठीक है। Let's suppose यहाँ पे क्या है कि हीलियम टेन की ये है और जंग, जंगल स्काउट के थ्रू जो कीवर्ड्स एक्सट्रैक्ट किए हैं वो ये है, E M C suggestion expander वाले कीवर्ड्स ये हैं। Let's suppose कि हीलियम टेन के मैग्नेट के थ्रू मैंने जो कीवर्ड एक्सट्रैक्ट करने थे उनको अलहदा से रख लेना था और एक और कॉलम बनाना था हीलियम टेन के सेरेब्रो के थ्रू। सेम इसी तरह मैंने उनको भी ऑर्गेनाइज करके अपने पास रखनी है। ये सैंपल मैं शेयर कर दूंगी। बाकी ये है कि ये आपने कमिंग क्लास में ये कीवर्ड रिसर्च की फाइल जो है वो सबमिट मुझे करवानी है एज अ असाइनमेंट।
मैम ये जो अमेज़न सजेस्टेड कीवर्ड्स हैं इसमें सर्च वॉल्यूम का कॉलम नहीं बनाना?
नहीं नहीं, इस पर की सर्च वॉल्यूम का कॉलम नहीं बनाना सिर्फ आ, वैसे तो सर्च वॉल्यूम का कॉलम नहीं चाहिए, लेकिन हमें तो कीवर्ड्स चाहिए होते हैं लिस्टिंग को क्रिएट करते हुए, ठीक है। आपने करना क्या है कि let's suppose के हीलियम टेन और जंगल स्काउट या एएमजी सजेशन एक्सपेंडर्स, इन तमाम से हमने कीवर्ड्स को एक्सट्रैक्ट करके और एक फाइल में जो है ना इनको हमने अपनी लिस्टिंग में क्रिएट कर इनको ऐड करना होता है। हमें तो सिर्फ गर्ज है कि यहाँ पे सिर्फ कीवर्ड्स है, लेकिन सर्च वॉल्यूम अगर जहाँ पे ऐड हो रहे हैं उनको रहने दें आप ऐड, हमें आइडिया हो जाता है कि कीवर्ड्स जो हैं इस तरह के सर्च वॉल्यूम इनके, और मिनिमम हमने सेवन हंड्रेड करना होता है ताकि कम से कम कीवर्ड्स वाला जो है
सेरिब्रो का कॉलम अलग बनाना है और मैग्नेट का कॉलम अलग बनाना है।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली अलग अलग सेपरेट वे से आप कॉलम बनाएंगे। अच्छा जी, अब ये हमारा हो गया कि let's suppose इसको हमने आ, ये कीवर्ड्स को हमने ठीक है ऑर्गेनाइज करके अपने पास रख लिए कीवर्ड्स की फ़ाइल। अब हमने इन कीवर्ड्स की फ़ाइल की बेस पे एक प्रॉपर वेल ऑप्टिमाइज हमने लिस्टिंग क्रिएट करनी है, लिस्टिंग क्रिएट करनी है। अब वो किस तरह से क्रिएट करनी है उसको हम फर्दर एलेबोरेट करते हैं। अगर आ, इतना ही काफ़ी है तो आप बता सकते हैं, नहीं तो हम इस Content Writing वाले लेक्चर को कंप्लीट कर लेते हैं आज के लेक्चर में। जी स्टूडेंट्स
मैम ये लास्ट क्वेश्चन है।
जी मैम।
कंप्लीट कर लेते।
ठीक है, कर लेते हैं। अच्छा, ये रुमैसा खान कौन है? रुमैसा, रुमैसा, आपका नेम, रुमैसा आवाज़ आ रही है आपको?
हेलो। यस मैम, आवाज़ आ रही है।
ठीक है, आप व्हाट्सएप पे किस नेम से मेरे, मेरे साथ ऐड हैं?
मैम रुमैसा खान।
रुमैसा खान, अच्छा, अ, आप मुझे ना इनबॉक्स में मैसेज करें ज़रा सेपरेट वे से,
ओके।
ठीक है। और एक गलेक्सी सेवन अभी मैंने देखा है क्लास में, वो पता नहीं कौन है, गलेक्सी सेवन। ये लिंक रिपीट कर, अ, ये शेयर कर रहे होते हैं, तो ये ऐसा बिल्कुल ना किया करें, लिंक शेयर नहीं किया करें। ये किसी ने आगे लिंक शेयर किया हुआ था, वो अभी अभी क्लास जो है ना वो लेफ्ट कर गए हैं। <clears throat> अच्छा, हम स्टार्ट करते हैं अपना मेन टॉपिक कि हमने जब content writing क्रिएट कर लेनी है ना, अ, ये अ, अच्छा, अब हम देखते हैं कि
मैम ये लास्ट सेशन होगा या इसके बाद क्लास होंगी?
जी जी
मैम इसके बाद क्लासेस होंगी या ये लास्ट क्लास है content writing के बाद?
नहीं, आपको किसने कहा है ये लास्ट क्लास है?
मैम वो आपने बैच एट की स्टेटस लगाई थी तो मैंने कहा कि बैच सेवन की ये लास्ट क्लास है।
नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। हमारी एक टाइम पे दो दो सेशंस जो हैं वो चल रहे होते हैं, तो ये लास्ट क्लास तो बिल्कुल भी नहीं है। अभी ये हमारा हाफ कंटेंट होगा आज, अगर ये कंप्लीट हो जाता है।
ओके।
वैसे तो मुश्किल है ये आज कंप्लीट हो जाए, लेकिन लेट्स लेट्स सी कि हमारा कहाँ तक ये जाता है, देख लेते हैं। ये लास्ट क्लास बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है।
ओके।
ये एक टाइम पे हमारे एक्चुअली दो दो सेशन चल रहे होते हैं। ये हमारा प्रीवियस सेशन जो है वो एंड हुआ है, तो उसके यानी कि रिप्लेसमेंट पे हमारा नया सेशन जो है एट स्टार्ट होगा, तो वो आ, उसकी क्लास है आज, ठीक है। अच्छा जी, नेक्स्ट देखें जी हमारा, आ, मैं आपको बता देती हूँ कि हमने करना क्या है।
Okay ma'am.
आपसे गूगल की स्क्रीन शेयर है, की होल्डर वाली?
Yes ma'am.
नहीं।
Yes ma'am.
अच्छा, हमने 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 करना क्या है देख लेते हैं। हमने करना क्या है, लेट्स सपोज के की होल्डर है ना, मैंने अपने कंपेटिटर्स को ओपन किया। अब मैंने तीन से चार कंपेटिटर को राइट साइड पे ओपन करना है और उनको ना कंप्लीट वे से मैंने एनालिसिस करनी है कि उनके टाइटल्स क्या हैं, बुलेट पॉइंट्स क्या हैं, क्या फीचर्स उन्होंने राइट की हुई हैं, डिस्क्रिप्शन उनकी क्या है, ठीक है। अब मैंने इनको एक दफ़ा से रीड आउट करके अपना कॉन्सेप्ट बिल्ड कर लेना है। ये अपने माइक म्यूट कर लें, रुमैसा खान अपना माइक म्यूट करें, मीर हमजा का माइक ऑन है।
अच्छा, हमने करना क्या है कि हमने अपने टाइटल्स को, बुलेट पॉइंट्स को, डिस्क्रिप्शन को, इन तीनों अपने कंपेटिटर्स के अकॉर्डिंग इन सबको हमने रीड आउट कर लेना है, ठीक है। अब हमने रीड आउट करने के बाद हमने यहाँ से इनको यानी कि एक फ़ाइल हमने वर्ड की ओपन करनी है। लेट्स सपोज कि मुझे, मैंने अपने कंपेटिटर ओपन करके रखे हुए थे, अब मैंने उनके अकॉर्डिंग लेट्स सपोज कि अपने कंपेटिटर के इसका जो है ना टाइटल कॉपी किया और अपने तीन से चार कंपेटिटर के टाइटल्स को कॉपी करके तो मैंने आ, आना है वर्ड की फ़ाइल में, ठीक है। वर्ड की फ़ाइल में शेयर कर देती हूँ। अच्छा, वर्ड की फ़ाइल में मैंने आके इनको पेस्ट कर देना है। लेट्स सपोज कि मैंने फर्स्ट कंपेटिटर का ये वाला पेस्ट कर दिया यहाँ तक, ठीक है, टाइटल। उसके बाद सेकंड कंपेटिटर का मैंने इस तरह से पेस्ट कर दिया, थर्ड कंपेटिटर का मैंने टाइटल इस तरह से पेस्ट कर दिया, ठीक है। अब पेस्ट करने के बाद मैंने यहाँ पे अपने मुताबिक एक टाइटल ऑर्गेनाइज करना है। लेट्स सपोज कि Omi box bento box for kids, मैंने क्या किया कि अपने जो ब्रांड का नेम था ना, मैंने उसको राइट किया। लेट्स सपोज कि मेरे ब्रांड का नेम था ओमी बॉक्स, मैंने उसको राइट किया और बिंटो बॉक्स फॉर किड्स हमारा मेन कीवर्ड था, मैंने उसको राइट किया। इंसुलेटेड बिंटो लंच बॉक्स, ठीक है। और इंसुलेटेड का वर्ड मैंने क्यों यूज़ किया, क्योंकि ये मेरी प्रोडक्ट का मेन फीचर था जो कि मेरे कंपेटिटर में से किसी ने यूज़ नहीं किया हुआ था। लेट्स सपोज इसने वैसे यूज़ किया हुआ है, लेकिन मेरी लीक, इसने लीक का यूज़ किया हुआ है, इंसुलेटेड तो किसी ने भी यूज़ नहीं किया हुआ। मेरी प्रोडक्ट में इंसुलेटेड, मेरी प्रोडक्ट इंसुलेटेड थी, सो दैट्स वाई मैंने उसको राइट किया। Bento lunch box with leak proof thermos. अब लीक प्रूफ इन्होंने राइट किया हुआ था, मैंने भी उसको राइट किया क्योंकि मेरी प्रोडक्ट में ये फीचर था, तो मेरे कंपेटिटर ने भी यूज़ किया हुआ था। And thermos food jar three compartment. अच्छा, नेक्स्ट थ्री कंपार्टमेंट्स आगे, इसके कंपार्टमेंट टू स्टैकेबल कंटेनर थे। इसके जो है वो आ, आ, इसके जो है वो कंटेनर इन्होंने राइट नहीं किए हुए, कितने कंपार्टमेंट्स हैं, इन्होंने फाइव कंपार्टमेंट्स राइट किए हुए हैं। तो मेरी प्रोडक्ट के कंपार्टमेंट्स थ्री थे। अच्छा, मेरी प्रोडक्ट के कंपार्टमेंट थ्री थे, मैंने उनको जो है वो three compartment, two temperature zone, single packaging में वेरी। पैकेजिंग की किसी ने बात नहीं की हुई थी, मेरी प्रोडक्ट की पैकेजिंग जो वेरी कर रही थी, सो दैट्स वाई मैंने इसको राइट किया। बताने का मकसद ये है कि इन तीनों से मैंने आइडियाज़ लिए, इन तीनों की जो है वो टाइटल्स को रीड आउट किया और उसके अकॉर्डिंग मैंने अपने अपना एक टाइटल को जो है वो ऑर्गेनाइज किया। लेट्स सपोज हमने आइडियाज़ इन तीनों से उठाने होते हैं अपने कंपेटिटर्स के, और कंपेटिटर से आइडियाज़ उठाने के बाद हमने एक नया ऑर्गेनाइज्ड वे से ऑर्गेनाइज्ड वे से एक टाइटल जो है ना वो बनाना होता है। लेट्स सपोज कि ये हमने अपने टाइटल में मेक श्योर करना होता है कि हमारा जो मेन कीवर्ड है ना, मेन कीवर्ड वो आना चाहिए। लेट्स सपोज कि पिंटो बॉक्स फॉर किड्स उसको ऐड किया एंड ये हमारा मेन कीवर्ड था। और नेक्स्ट हमारा प्राइमरी कीवर्ड जा रहा, सेकेंडरी कीवर्ड जा रहा था बिंटो लंच बॉक्स, ठीक है। uh, सबसे ज़्यादा सर्च वॉल्यूम मेरे मेन कीवर्ड का था, उससे कम सर्च वॉल्यूम था बिंटो लंच बॉक्स का, जो कि हमारा सेकेंडरी कीवर्ड था। मैंने जो टाइटल ऑर्गेनाइज किया उसके अकॉर्डिंग मैंने प्राइमरी एंड सेकेंडरी दोनों को ऐड किया।
ये तो हो गया हमारा टाइटल, ठीक है। अब हमने करना क्या है जी, बुलेट पॉइंट्स, बुलेट पॉइंट्स पे आ जाते हैं। मैंने अपने कंपेटिटर उठाने आइडियाज़ कंपेटिटर के हैं, लेकिन उनको ऑर्गेनाइज इस तरह से करना, अमेज़न को आइडिया ना हो कि हमने अपने कंपेटिटर्स के इन आइडियाज़ को उठाया। लेट्स सपोज कि मैंने इनके बुलेट पॉइंट्स को रीड आउट करना है, मुझे आ, मैंने इन सब कंपेटिटर के बुलेट पॉइंट्स को रीड आउट किया और मुझे लगा कि इसके इसका फर्स्ट जो है बुलेट पॉइंट्स वो अच्छा है, मुझे लगा कि इसको ऐड करना चाहिए, मैंने इसको कॉपी किया, मैंने अपने बुलेट पॉइंट में जाके वर्ड की जो फाइल बना रही थी उस पर पेस्ट कर दिया। लेट्स सपोज कि जी मेरा नेक्स्ट कंपेटिटर ये है और मेरे मुझे इसका जो है ना सेकंड इसका पॉइंट मुझे अच्छा लगा है, मैंने इसको कॉपी करना है यहाँ से और जाके अपने वर्ड की फाइल में पेस्ट कर देना है। सेम लाइक दैट मैंने जिस तरह से मैंने ऑर्गेनाइज कर, करना फाइल बताई है, इसको मैं हमने ऐड तो कर लेना है, ठीक है। बुलेट पॉइंट्स को जी अपने कंपेटिटर के अकॉर्डिंग मैंने बुलेट पॉइंट्स को ऐड कर दिया, ठीक है। उठाए मैंने अपने कंपेटिटर के बुलेट पॉइंट्स हैं, लेकिन इनमें हमने हीलियम टेन के स्क्रीबल के थ्रू कीवर्ड जो फाइल बनानी है ना, बनाई हुई है, बल्कि कीवर्ड की फाइल आगे जो मैं बना के आपको दिखाई है, वो तमाम कीवर्ड्स को हमने इस तरह से अरेंज करना है यहाँ पे कि अमेज़न को आइडिया ना हो कि हमने किसी का बुलेट पॉइंट, किसी के जो है ना वो आइडियाज़ को एक्सट्रैक्ट किया है, ठीक है। अभी लेट्स सपोज के डिस्क्रिप्शन पे आ जाते हैं। डिस्क्रिप्शन के लिए हमने क्या किया कि यहाँ पे हम आएंगे अगेन अपने कंपेटिटर के डिस्क्रिप्शन में हम इनको रीड आउट करेंगे। लेट्स सपोज कि हमने इनके ये देखें, हमने इनके ना पॉइंट्स को रीड आउट किया। लेट्स सपोज मुझे ये पॉइंट इसका अच्छा लगा, मैंने इसको विद टाइटल मैंने इसको कॉपी किया, मैंने वहाँ पे जाके पेस्ट कर देना। मेरा एक पैराग्राफ तो ये हो गया, ठीक है। अब आपने ये चीज़ें मेक श्योर कर लेनी है कि उन्होंने क्या राइट किया हुआ है। मे बी उन्होंने यहाँ पे टू कंपार्टमेंट्स राइट किए हुए हैं जी, मेरी प्रोडक्ट के टू कंपार्टमेंट्स हैं, आपकी प्रोडक्ट के थ्री कंपार्टमेंट्स हों। आपने अपनी प्रोडक्ट जो सप्लायर से पूछ लेनी है, कंफर्मेशन कर लेनी है, तो उसके अकॉर्डिंग आपने जो है ना फीचर्स राइट करने हैं, लेकिन आइडियाज़ तो यहीं से लेने हैं, ठीक है। उसके बाद आपने ये देखिए उन्होंने साथ इन्हों इनको ए प्लस content writing कहते हैं, जिन्होंने डिस्क्रिप्शन में या तो वीडियो यूज़ की हो या फिर इमेजेस डिफरेंट टाइप्स के इमेजेस यूज़ किए हों, तो इनको ए प्लस content writing कहते हैं, जो कि अमेज़न उन सेलर को अलो करता है जो कि पीछे अमेज़न पे रजिस्टर्ड होते हैं, ठीक है। अब लेट्स सपोज कि मुझे ये वाले जो है लाइंस इसकी अच्छी लग रही थी, मैंने इसको भी कॉपी करना है, अपनी जाके डिस्क्रिप्शन में पेस्ट कर देना है। तो आइडियाज़ हमने कंपेटिटर के ही लेने होते हैं। लेट्स सपोज अब इसका देख लेते हैं टाइटल, इसने किस तरह से राइट किया हुआ है, इसने क्या किया, इसको भी A plus content writing allow होगी हुई है। इसने क्या किया है कि इसने भी इस तरह से जो है ना वेल ऑप्टिमाइज्ड वे से अपनी लिस्टिंग क्रिएट की हुई है। इसकी भी डिस्क्रिप्शन देख लेते हैं, इसके इसने बड़े सिंपल वे से यूज़ की हुई है, लेकिन मे भी मुझे इसके पॉइंट्स अच्छे लगे और मैं इनको ऐड कर लूँ अपनी अपनी डिस्क्रिप्शन में। अच्छा, अब हमने करना क्या है कि हमने गूगल पे जाना है एंड गूगल पे जाके तो अपना कीवर्ड्स राइट करना है। लेट्स सपोज कि जी बिंटो बिंटो बॉक्स फॉर किड्स मेरा मेन कीवर्ड था, मैं उसको राइट करना और उसके अकॉर्डिंग ये जो लिंक्स आने हैं ना मैंने यहाँ पे जाके तो अपने जो है वो देखना है कि मे बी मुझे जो है वो कोई ना कोई अच्छी लाइन मिल जाए। Let's suppose के अब अमेज़न डॉट कॉम वालों को क्यों नहीं मैं ओपन कर रही, क्योंकि ये तो डायरेक्ट अमेज़ोन वाले ही आएंगे। तो मैंने नए कोई लिंक देखने हैं जहाँ से मुझे अपनी प्रोडक्ट के रिकॉर्डिंग कोई ना कुछ ना कुछ डाटा एक्सट्रैक्ट मज़ीद मिल जाए। Let's suppose कि ये तो वैसे ओपन नहीं हो रही और इसमें से जो भी आपका कीवर्ड होगा ना उसके अकॉर्डिंग आपने देखना है कि आपको जो है ना वो कोई ना कोई वेबसाइट मिल जाए, उस पर आपने जाके तो मज़ीद आपने देखना है कि आपको आ, कोई ना कोई जो है ना वो लाइंस मिल जाएंगी अच्छी से अच्छी। या फिर ये देखें इसके अकॉर्डिंग ये देखें किड्स उन्होंने ये स्पेसिफाई करके एक पैराग्राफ की शक्ल में बताया हुआ है, ये भी उन्होंने जो है ना वो बताया हुआ है। इसके अलावा उन्होंने यानी कि ये जो भी अगर इसमें मॉडिफिकेशन करनी पड़ेगी, वो ये नहीं है कि हम डिटो यहीं से उठा के और जाके वहाँ पे पेस्ट कर देंगे। इन्होंने जो इन्फॉर्मेशन इंकोड की हुई है हम इसमें थोड़ा बहुत जो है ना फ्लेक्सिबिलिटी लेके आएंगे और वो भी अपनी प्रोडक्ट से रिकॉर्डिंग। अब ये देखें इसके कंपार्टमेंट जा रहे हैं, फाइव कंपार्ट सिक्स कंपार्टमेंट है इसके, लेकिन हमारी प्रोडक्ट के में भी तीन कंपार्टमेंट्स हों। तो बताने का मकसद ये है कि हमने अपनी प्रोडक्ट को मद्देनज़र रखते हुए अपनी ये लिस्टिंग को जो है ना वो क्रिएट करना होता है। आइडियाज़ हमने यहीं से एक्सट्रैक्ट करने होते हैं, या गूगल से मिल जाए या फिर हमें कहीं आ, या फिर हमें अपने कंपेटिटर के मिल जाएं, ठीक है। आइडियाज़ हमने वहीं से उठाने होते हैं, लेकिन उनको ऑर्गेनाइज इस तरह से करना होता है कि हमने मज़ीद देखना होता है कि अमेज़ोन को जो है ना वो किसी भी एंगल से आइडिया ना हो। Let's suppose कि हम आएंगे, जब हमारी ये फ़ाइल तैयार हो जानी है ना, जब ये हमारी फ़ाइल ओके हो जाएगी, ठीक है। अब हमने करना क्या है नेक्स्ट प्रोसेस में, टाइटल, बुलेट पॉइंट्स, डिस्क्रिप्शन, ठीक है, एंड सर्च टर्म्स। अच्छा ये सर्च टर्म तो मैं बाद में बताती हूँ कैसे ऐड हुए हैं। ये जब हमने ऑर्गेनाइज कर लेना ना, मैंने कॉपी पेस्ट जस्ट आपको अभी तक बताया। अब कॉपी पेस्ट के बाद वाला प्रोसेस होता है कि हमने जाना है जी डेस्क्रिप उधर अपने हीलियम टेन के टूल्स में, ठीक है। हीलियम टेन के टूल्स में आने के बाद हमने यहाँ पे करना क्या है कि आ, ये है हमारा हीलियम टेन का फीचर जिसको कहते हैं जी keyword listing optimization में स्क्रिबल, ठीक है। अब स्क्रिबल में आने के बाद हमने जो कीवर्ड की फाइल तैयार की होनी है ना, मार्केट प्लेस चूज करने के बाद उस उन तमाम कीवर्ड्स को यहाँ पे हमने पेस्ट कर देना है। अभी ये देखें Amazon dot com dot co dot U K जो भी आपका जो होगा मार्केट प्लेस उसको आपने पे करना है। अब मैं आपको बताऊंगी, I think so कि ये अभी ना पाँच मिनट रह गए हैं इस रिकॉर्डिंग को, तो ये हमारी अभी ख़त्म हो जानी है। ये लेक्चर थोड़ा लंबा है, uh, मेरे ख्याल में इधर ही स्टॉप करते हैं, इसको सेव कर लेते हैं। नेक्स्ट आपने ज्वाइन करना है तो स्क्रिबल का यूज़ मैं बताऊंगी कि स्क्रिबल के थ्रू हमने इसको फर्दर किस तरह से वेल ऑप्टिमाइज listing create करनी है, ठीक है।
मे बी इसी लिंक के थ्रू ज्वाइन करना पड़े या नेक्स्ट लिंक के, जो भी सिनेरियो होगा मैं आपको गाइड कर दूंगी। यहीं पे इसको रिकॉर्ड करके तो अगेन लिंक से आपने ज्वाइन कर लेना है। Content Writing आज हमारी कंप्लीट इंशाल्लाह हो जाएगी। <clears throat>